फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे खीरे से एक हेल्दी एंड tasty salad, जो बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें चाहिए कटा हुआ प्याज, गाजर, शिमला मिर्च, थोड़ी सी रेड बेल पेपर और थोड़ी सी ग्रीन चिली। आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी ये उबला हुआ मूंग इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी काली मिर्च का powder, red chilli powder, chaat masala और स्वादानुसार नमक डालकर इन सबको मिक्स करेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा धनिया और ग्रीन चटनी, जिससे इसका टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाएगा और इन सबको मिक्स कर देंगे। फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और साथ इसको हम एक तरह से फीलिंग तैयार कर लेंगे। अब हम डाल देंगे इसमें नींबू का रस और मिक्स कर देंगे तो हमारी फिलिंग बनकर तैयार है। अब हम लेंगे खीरे। तो फ्रेंड्स, हम आज हम खीरे से कुकुम्बर से Cucumberboat तैयार करेंगे। तो अब हम इसको इसको बीच से कट करके इसके सीड्स निकाल लेंगे। आप किसी भी चम्मच या की सहायता से इसमें बीज निकाल सकते हैं। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, तो हम इसके बीज सारे निकाल देंगे और ये आसानी से रिमूव हो जाते हैं। तो अब हम इन बीजों को भी इसी फिलिंग में डाल देंगे। तो अब हम इनको फिल कर देंगे। अच्छी तरह से हमें इसमें फिल करना है। देखिए फ्रेंड्स, तो हमारी अब इसमें हम डाल देंगे ऊपर से हरा धनिया और थोड़े से नायलॉन सेब। देखिए इस तरह से ये हमने छोटे वाले पापड़ लिए हैं, तो आप इन्हें भी डाल सकते हैं। ऊपर से हम तोड़ के इसको गार्निश कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी बनकर तैयार है Cucumberboat और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार है हमारा हेल्दी एंड टेस्टी नाश्ता।